आज मैं आप लोगों से नवरात्र की एक बहुत ही सिंपल और टेस्टी सा थाली की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। So welcome back to my channel salt and pepper with Ankita. मैं बहुत ही खुशनसीब हूँ कि आज आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं कुछ केले जो है ना बॉईल कर ले रही हूँ। वज़न में ये आधा किलो है और करीब पाँच छः केले हैं ये मीडियम साइज़ के। तो एक ग्लास पानी डालकर ना इसे मीडियम फ्लेम में दो सीटी आने तक हमें अच्छे से बॉईल कर लेना है। जब तक केला बॉयल हो रहा है तब तक यहाँ पे एक छोटे साइज़ का मैं लौकी ले ले रही हूँ, जिसे अच्छे तरीके से छील कर धुल लेने के बाद मीडियम साइज़ वाला जो ग्रेटर होता है ना उससे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो ये देखिए ये लौकी सारे ग्रेट हो गए हैं। केला भी बॉयल हो गया तो इसे हटा लेते हैं और उसी बर्नर में यहाँ पे मैं एक पैन ले ले रही हूँ जिसमें मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स ना हल्का सा भून लूँगी, थोड़ा सा घी डाल के। तो यहाँ पे करीब पाँच छः काजू और बादाम को फाइन चॉप कर लूँ। आप अपने मनपसंद के हिसाब से यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। अब सारे ड्राई फ्रूट्स को एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसी पैन में ना बहुत थोड़ा सा घी ले लेंगे और इसमें जो लौकी ग्रेट किया हुआ था वो सारा डाल देंगे और डाल के ना लो फ्लेम में हमें इसे अच्छे तरीके से भून लेना है। बस इसे थोड़ा सा हमें सॉफ्ट करना है। तो लो फ्लेम में बस दो से तीन मिनट तक इस तरीके से चलाते हुए भून लेंगे और फिर इसे ढक्कन लगा लेंगे, जो कि ये लौकी अपना पानी छोड़ेगा और थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो जाएगा। तब तक केले का जो स्टीम है ना वो भी निकल गया है और उसे एक प्लेट में या थाली में निकाल लेंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। इसका जो बाकी का प्रोसेस है वो हम बाद में करते हैं। तो ये लौकी भी ना थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है, मतलब 50% ये पक चुका है। अब इसमें मैं करीब दो कप दूध ऐड कर रही हूँ। दूध आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा डालेंगे तो इसे थोड़ा ज़्यादा पकाना पड़ेगा गाढ़ा करने के लिए। तो दो कप दूध डाल के ना मीडियम फ्लेम में इसे बॉयल आने का वेट करेंगे। तो एक बार दूध के साथ लौकी को अच्छे से मिक्स करके इसे ढक के रख देंगे मीडियम फ्लेम में। अब चलते हैं एक मसाला बनाने के लिए जो सब्जी में यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं दो मीडियम साइज़ का टमाटर ले ली हूँ, जिसे रफली चॉप कर लेंगे। इसके साथ यहाँ पे हरी मिर्ची ऐड कर रहे हैं, जितना तीखा खाना पसंद है उतना तीखा आप यहाँ पे ले लीजिए। इसी के साथ दो इंच अदरक ले लेंगे और एक मुट्ठी धनिया की पत्ती। ये सारी चीज़ों को ना एक छोटे से मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका एक हमें बहुत फाइन सा पेस्ट बना लेना है, जो कि हम बाद में मसाले में यूज़ करेंगे। एक्चुअली आज बहुत ज़्यादा लाइट कट रहा था तो इसीलिए मैं ये मसाला पहले से बना के रख ली हूँ। तो ये देखिए ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा और यूनिक सा मसाला बन के तैयार हो गया है। खीर को भी देख लेते हैं, जो लौकी का खीर बना हुआ था, लौकी भी अच्छे से पक चुका है। एंड में यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट्स था उसे डाल देंगे और चीनी डालना मैं भूल गई थी, तो यहाँ पे अपने अंदाज के हिसाब से मैं यहाँ पे तीन से चार चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ। सारी चीज़ों को डाल के बस एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये खीर जो है बनके तैयार हो गया है, इसे बंद कर देंगे और साइड में रख देंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए।
यहाँ पे मैं एक आलू का बहुत टेस्टी सा क्रिस्प बनाने वाली हूँ, बहुत आसान है ये बनाना। तो दो मीडियम साइज़ के आलू को ना अच्छे तरीके से छील लेंगे और इसे तुरंत हमें पानी में रख देना है। मोटे वाले ग्रेटर से इसे ग्रेट करेंगे। पानी में डालना इसलिए ज़रूरी है, नहीं तो ये आलू जो है ना वो काला पड़ जाता है। तो ये देखिए, ये सारे जो आलू ग्रेट कर देंगे और पानी में ना इसे अच्छे तरीके से धुल लेंगे। आप चाहे तो दो तीन पानी इसे अच्छे तरीके से साफ़ कर सकते हैं। अब दोनों हाथों से ना इस तरीके से इसके सारे पानी को निकाल लेंगे और एक किसी भी कॉटन के टॉवेल में हम इस तरीके से फैला के रखेंगे, या आप नॉर्मली थाली में भी फैला के इसे फ़ैन के नीचे रख सकते हैं। तो कॉटन के कपड़े में इस तरीके से फैला के रख देंगे, थोड़ा सा पानी सूखने का वेट करेंगे। अब एक कढ़ाई में यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैं तेल ले ले रही हूँ और इसमें मूंगफली के दाने को थोड़ा सा फ्राई करना है। तो मूंगफली के दाने को मैं थोड़ा सा पानी से धुल ले रही हूँ, व्रत का खाना बना रही हूँ, इसीलिए पानी से साफ़ करके फिर इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, मूंगफली के दाने को ना जब आप इस तरीके से पानी से धुल के तेल में डालें तो थोड़ा सा फ्लेम को हाई रखिएगा और फिर मीडियम फ्लेम में करते हुए इसे थोड़ी देर के लिए हमें भून लेना है। जब मूंगफली चटकने लगे तो हमारा ये बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो गया है, इसे निकाल लेंगे प्लेट में। उसी तेल में यहाँ पे मैं मखाना ले ले रही हूँ, तो करीब एक कप मखाने को भी थोड़ा सा भून लेंगे, मतलब क्रिस्प होने तक ही हमें इसे अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए, मखाना भी हमारा अच्छे तरीके से भुन चुका है, इसे भी उसी प्लेट में निकाल लेंगे। अब उस कढ़ाई में फिर से एक बड़ा चम्मच मैं तेल ले ले रही हूँ। यहाँ पे मैं मूंगफली का तेल यूज़ कर रही हूँ, मैं आपको बताना भूल गई हूँ, आप चाहें तो सारी रेसिपी घी में बना सकते हैं। तो तेल जब थोड़ा सा गर्म हो जाए ना तो थोड़ा सा जीरे को चटकने देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो कद्दूकस किया हुआ आलू था उसे डाल देंगे और यहाँ पे मैं थोड़ा सा कुट्टू का आटा डाल रही हूँ, दो चम्मच आप सिंघाड़े का आटा भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को डाल के मीडियम फ्लेम में करके इसे ढक के रख देंगे बस एक से डेढ़ से डेढ़ मिनट के लिए। एक डेढ़ मिनट में ना ये आलू थोड़े से सॉफ्ट भी हो जाते हैं और थोड़े से क्रिस्प भी हो जाते हैं। तो इसे एक बार और अच्छे तरीके से चला लेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्ची, बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची ऐड करेंगे, थोड़ा सी धनिया की पत्ती और जो भुना हुआ मूंगफली था वो ऐड करेंगे और यहाँ पे आधा नींबू का रस ऐड कर रही हूँ। अगर आप अमचूर खाते हैं ना तो यहाँ पे अमचूर का पाउडर आप ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों को डाल के ना एक अच्छा सा मिक्स कर देंगे, मतलब बहुत ही टेस्टी सा झटपट से ये सूखी आलू की सब्जी बनके तैयार हो जाती है। तो ये हमारी सब्जी बनके रेडी हो गई है, इसे एक कटोरी में निकाल ले रहे हैं। इसके जगह ना अगर आप यहाँ पे अमचूर पाउडर या लाल मिर्च पाउडर ऐड करते हैं तो वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसके बाद जो केला था ना वो भी अच्छे से ठंडा हो गया है तो उसे ना छील लेंगे। एक्चुअली ये केला ना ठीक से पक नहीं पाया है, मुझे बाद में पता चला जब मैं इसे छील कर निकाल ली थी। तो अगर ऐसा होना तो इसके आपको क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, ये थोड़े से हार्ड हो गए हैं तो अच्छे से ये मैश नहीं हो रहे थे। तो जो आलू वाला मैशर होता है ना, पोटैटो मैशर, मैं उससे अच्छे से इसे मैश कर रही थी। तो एक्चुअली मैं इसका ना kofta बनाने वाली हूँ, मतलब शाही kofta बना रही हूँ। तो इस इसी स्टेज में तो ये बन जाएंगे। आप चाहें तो इसे ना ग्रेट भी कर सकते हैं। मुझे बाद में थोड़ा रियलाइज़ हुआ कि मैं इसे अगर ग्रेट कर लेती तो वो थोड़ा सा ज़्यादा इजी होता। एक बार केला ना अच्छे से मैश हो जाए तब इसमें ऐड करेंगे दो इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे बारीक वाले कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे। उसके बाद दो हरी मिर्च बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा मैं पनीर ऐड कर रही हूँ जो मैं घर में बनाई थी। इसके साथ ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा बारीक कट कर लेंगे। यहाँ पे मैं करीब पाँच से छः काजू और करीब दस दाना मैं किशमिश ली हूँ। किशमिश को भी ना बीच में से दो दो टुकड़ा करके ही इसमें ऐड करिएगा, नहीं तो वो फ्राई करते वक्त ना फूल जाते हैं बीच में से। तो इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ आधा नींबू का रस। इससे टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा सा खट्टा खट्टा सा आता है। अगेन अगर आप अमचूर का पाउडर ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। करीब दस दाना मैं काली मिर्च का जो कूट के ऐड कर रही हूँ और दो चम्मच कुट्टू का आटा या सिंघाड़े का आटा भी ऐड कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को ना अच्छे से हमें एक डो बना लेना है। ये देखिए इस तरीके से जब एक डो बन जाए ना और जब आप इसको छोटा-छोटा सा बॉल बनाएंगे तो ये बिखरेगा नहीं, मतलब टूटेगा नहीं। अगर ये टूट रहा है तो आप इसमें कुट्टू का या सिंघाड़े का आटा और ऐड कर दीजिएगा। तो ये देखिए ये परफेक्ट हमारा ये बॉल, चिकना सा बॉल बनके तैयार हो गया। इसी तरीके से सारे कोफ्ते के बॉल बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए ये केले के कोफ्ते हमारे बन के रेडी हो गए। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, अप्पे वाला जो पैन होता है ना उसी में मूंगफली का तेल बस आधे आधे चम्मच ही ऐड करेंगे और उसमें ये कोफ्ते के बॉल को डाल देंगे। जब तक हमारा ये कोफ्ते का बॉल फ्राई हो रहा है, मतलब इसे लो टू मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करिएगा क्योंकि कुट्टू का आटा है ना तो उसे थोड़ा सा पकने में टाइम लगता है। तब तक यहाँ पे ग्रेवी बना लेते हैं। तो कढ़ाई में मैं दो चम्मच तेल डाली हूँ और जो मसाला था ना वो डालेंगे और तुरंत थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने से जो टमाटर है ना वो अच्छे से पक जाते हैं। तब तक यहाँ पे साइड बाय साइड हमें यहाँ पे जो बॉल है कोफ्ते वाला वो भी अलट पलट करके अच्छे से क्रिस्प होने तक हमें सेक लेना है। तो करीब पाँच छः मिनट लग जाते हैं एक बार ये बॉल एक मतलब फ्राई होने में। तो जब अच्छे से तेल छोड़ने लगे ना तब यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच दही ऐड कर रही हूँ। इससे ये ग्रेवी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक बार जब मसाला अच्छे से पक जाएगा तभी इसमें दही ऐड करिए और ढक के लो फ्लेम में उसे अच्छे से पकने दीजिए। ये देखिए हमारा ये कोफ्ते का बॉल भी अच्छे से मतलब फ्राई हो गया है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या आप इसके ऊपर दही डालकर मतलब दही वड़ा के हिसाब से भी इसे आप सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए जो दही था ना वो भी अच्छे से पक चुका है, तेल छोड़ रहा है अच्छे से। अब इसमें जो दूध वाला मलाई होता है वो मैं ऐड कर रही हूँ करीब दो चम्मच। मलाई को भी डाल के मीडियम फ्लेम में अच्छे से भून लेंगे। जब मलाई भी ना तेल छोड़ने लगे, साइड से अच्छे से पक जाए, तब जो भी मसाले वाला मतलब हमारे जार में मसाले लगे हुए थे उसी में से थोड़ा सा पानी लेके इसमें डाल देंगे। मीडियम फ्लेम में अच्छा सा बॉयल आने का वेट करेंगे।
एक बार जब इसमें बॉईल आ जाए तो गैस के फ्लेम को बंद करते हुए इसमें kofta ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं सारा kofta ऐड नहीं कर रही हूँ, आधा ऐड की हूँ, आधा मैं रख दूँगी ऐसे ही खाने के लिए एज ए स्नैक्स। फिर यहाँ पे थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालेंगे, हमारा ये सब्जी बन के रेडी हो गया है। दो मैं केला जो है ना, बॉयल केला मैं हटा के रखी थी जिसके मैं रोटी बनाने वाली हूँ। तो केला जो कि कच्चा था थोड़ा सा, तो उसे ग्रेट करेंगे और पैन में ना आधी कटोरी मैं पानी ले ली हूँ, थोड़ा सा नमक डालेंगे और केले को ना थोड़ा सा इसमें पका लेंगे। अगर केला ना अच्छे से पका हुआ है तो आप इसे ऐसे ही कटोरी में मैश कर लीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक डालिए, थोड़ा सा गर्म पानी डालिए और फिर इसमें आधी कटोरी आटा डालिए। जो चीज़ मैं पैन में कर रही हूँ ना, वो चीज़ आप अपने परात में या बड़े कटोरी में कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुट्टू के आटे को डाल के ना एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढक के रख देंगे ठंडा होने के लिए। गैस की फ्लेम को मैं बंद कर दी हूँ। जब तक वो थोड़ा सा ठंडा हो रहा है तब तक रायता बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं दही, आधा चम्मच चीनी और वन फोर्थ चम्मच नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो भुना हुआ मखाना था ना वो भी डाल देंगे और मिला देंगे। तो ये हमारा मखाने वाला रायता भी बनके रेडी हो गया है। अब ये आटे को भी चेक कर लेते हैं। आटा थोड़ा सा ठंडा हो गया है। इतना ठंडा होना चाहिए कि आप हाथों से टच कर रहे हैं, मतलब आप बर्दाश्त कर सकते हैं, इतना ठंडा होना चाहिए। तो ये देखिए, अब इसे ना ट्रांसफ़र कर देंगे हम एक कटोरी में। इससे ना बहुत ही सॉफ्ट कुट्टू का आटे का रोटी बनके तैयार होता है। सेम प्रोसेस से आप सिंघाड़े के आटे का भी रोटी बना सकते हैं। तो इसे इस तरीके से मैश कर लेंगे। इसमें तेल या घी लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसका एक छोटा सा लोई ले लेंगे और चिकना सा ना हमें इसका लोई बना लेना है, थोड़ा सा चिकना सा करना है। और फिर इसे सूखा आटा लगाएंगे, कुट्टू का या सिंघाड़े का आटे का ही आप सूखा आटा लगाइए और थोड़ा सा ना मोटा बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला बेलेंगे ना तो ये बीच में से टूट जाएंगे। ये बेलते वक्त ना साइड से थोड़े से फट जाते हैं, तो आप अगर बिल्कुल चिकना चाहते हैं तो कोई भी कटोरी के मेज़र से आप इसे कट कर सकते हैं। वैसे हम लोग जब घर में खाते हैं नॉर्मली मैं ऐसे ही इसे बना लेती हूँ। तो ये देखिए, ये हमारा रोटी ना अच्छे से बेल चुका है। तवे को ना थोड़ा अच्छे से गरम करेंगे, गरम तवे में इसे डालेंगे। फिर कुछ देर जब ये हल्का सा ऊपर से ना फूलने लगे तब इसे हम पलटेंगे। ये देखिए, तो ये हमारा रोटी तो इस तरीके से सिक के तैयार हो गया है। लेकिन आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा घी लगा के, ये घी लगा के मतलब बनाएंगे तो ये और भी टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा घी लगा के इसे अलट पलट करके सेक ले रही हूँ। एक रोटी सेकने में ना मतलब डेढ़ से दो मिनट समय लग जाते हैं, क्योंकि आटे को ना थोड़ा अच्छे से पकाना रहता है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमारा ये रोटी सिक के तैयार हो गया है। इसी तरीके से सारी रोटियां मैं बना के रेडी कर लूँगी। तो ये कितने सॉफ्ट रोटी बने हैं, ये देखिए, ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है, लेकिन ये देखिए आप इस तरीके से ना पाँच छः रोटी तो आराम से खा लेंगे। तो चलते हैं फटाफट से थाली सर्व करने की तरफ। तो ये हमारा शाही kofta बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनके तैयार हुआ था। इसी के साथ जो सूखे वाले crisp आलू थी, उसी के साथ बहुत टेस्टी और हेल्दी सा लौकी का खीर। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा गाढ़ा और टेस्टी भी हो जाता है। इसी के साथ मखाने वाले जो रायते हैं वो। Thank you मेरे रेसिपी को एंड तक देखने के लिए। मेरी रेसिपी कैसे लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छे लगे प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं बहुत ही जल्दी अगले रेसिपी की तरफ। तब तक के लिए tata bye bye and take care.